तो दोस्तों, अगर आपके Revit में the license manager is not functioning और is improperly installed का एरर आ रहा है तो मैं आपको कुछ सोल्यूशन बताऊंगा, उसका यूज़ करके आप इसको ठीक कर सकते हो। दो मेथड मैं आपको बताऊंगा। पहले मेथड में हम लोग तीन चीज़ें करेंगे और फिर सेकंड मेथड में को अप्लाई करना आप अगर नहीं ठीक होता है तो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में आना है और यहाँ पे सर्विसेज लिखना है और ये जो ऊपर सर्विसेज आ रहा है इसको ओपन करना है। तो आप विंडोज़ सर्विसेज में आ जाओगे। यहाँ पे आपको ऑटोडेस्क डेस्कटॉप लाइसेंसिंग सर्विस में जाना है। यहाँ पे आपको ऊपर ही मिल जाएगा ऑटोडेस्क डेस्कटॉप लाइसेंसिंग सर्विस, इसको डबल क्लिक करके ओपन करना है और यहाँ पे डिसेबल्ड जो होगा इसको ऑटोमेटिक कर देना है और यहाँ से अप्लाई कर देना है और यहाँ से सर्विस को स्टार्ट कर देना है। तो ये स्टार्ट हो जाएगा और फिर आपको लॉग ऑन में आना है और बाय डिफ़ॉल्ट ये दिस अकाउंट पे सेलेक्ट होगा जब आप खोलोगे, ये इस पे होगा। तो इस पे से हटा करके ये लोकल सिस्टम अकाउंट पे सेलेक्ट कर लेना है और ये नीचे वाले पे टिक कर देना है और उसके बाद से ओके कर देना है। तो जब आप ओके करोगे तो एक पॉपअप आएगा, बोलेगा कि जब तक आप इस सर्विस को रीस्टार्ट नहीं करोगे तब तक ये काम नहीं करेगा। तो उसको ओके कर देना है और उसके बाद से इसको सेलेक्ट करके यहाँ से रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये सर्विस रीस्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑटोडेस्क डेस्कटॉप लाइसेंसिंग सर्विस जो है ये ऑटोमेटिक पे सेट हो गया है और रन कर रहा है। इसी में एक दूसरा चीज़ हम लोग करेंगे कि नीचे एफ वाले सेक्शन में आएंगे और फ्लेक्सनेट लाइसेंसिंग सर्विस में जाएंगे। यहाँ पे आपको मिल जाएगा फ्लेक्सनेट लाइसेंसिंग सर्विस, इसको भी डबल क्लिक करके ओपन करना है और यहाँ से जो डिसेबल्ड है इसको ऑटोमेटिक पे करना है और यहाँ से अप्लाई करना है और यहाँ से स्टार्ट करना है। तो ये सर्विस स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद से ओके कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑटोमेटिक पे सेट हो गया है और ये रन कर रहा है। तीसरी चीज़ हम लोग क्या करेंगे, इसको आप कट कर दो और आप सेटिंग्स में जाओ। सेटिंग्स में आपको यहाँ पे टाइम एंड लैंग्वेजेस में जाना है और यहाँ पे डेट एंड टाइम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें देखनी होंगी, जैसे कि सेट टाइम जोन ऑटोमेटिकली ये डिसेबल्ड होना चाहिए और टाइम जोन आप अपना चेक कर लो कि जहाँ पे आप रह रहे हो वहीं का टाइम जोन हो और सेट टाइम ऑटोमेटिकली ये इनेबल होना चाहिए। और उसके बाद से आप क्या करो कि ये सिंक नाउ जो दिया हुआ है इस पर आप क्लिक करो और जब ये सिंक हो जाता है, थोड़ी देर में हो जाएगा, इंटरनेट रिक्वायर्ड होगा इसके लिए, तो आप इंटरनेट से कनेक्ट करना। तो जब ये सिंक हो जाएगा तो आपको यहाँ पे बस चेक कर लेना है कि ये जो डेट और टाइम है वो आज का ही हो और अभी का टाइम हो। तो बस आपको चेक कर लेना है और उसके बाद से इसको कट कर देना है। अब आप चेक करो Revit को खोल के, अगर प्रॉब्लम ठीक हो गई होगी तो ठीक है, और नहीं तो आप सेकंड मेथड में ये ट्राई करना है आपको कि आप फाइल एक्सप्लोरर खोलो और सी ड्राइव में आपको जाना है। यहाँ पे सी ड्राइव में आप जाओ और यहाँ पे आप प्रोग्राम फाइल्स एक्स एटी सिक्स में जाना है, कॉमन फाइल्स में जाना है आपको और ऑटोडेस्क शेयर्ड में जाना है और उसके बाद यहाँ पे ए डी एस के लाइसेंसिंग में जाना है आपको। और यहाँ पे जो ऑन इंस्टॉल दिया हुआ है इसको डबल क्लिक करके जो ये ऑन इंस्टॉल करने के लिए दे रहा है इसको ऑन इंस्टॉल कर देना है। तो थोड़ी देर में ये ऑन इंस्टॉल हो जाएगा, यहाँ से कुछ चीज़ें डिलीट भी हो जाएंगी और जो चीज़ें बच गई हैं उसको आप बैक आ जाओ और ये जो ए डी एस के लाइसेंसिंग वाला फोल्डर है इसको आप डिलीट कर दो। यहाँ पे कंटिन्यू आप क्लिक करोगे, अगर पासवर्ड मांगता है तो आपको पासवर्ड डालना होगा और जो चीज़ें डिलीट नहीं होती उसको आप कैंसिल कर सकते हो। उसके बाद से आपको क्या करना है कि आप इसको कट कर दो और ब्राउज़र खोल लो एक और यहाँ पे आपको सर्च करना होगा ऑटोडेस्क लाइसेंसिंग सर्विस डाउनलोड।
ये जो ऑटोडेस्क लाइसेंसिंग सर्विस डाउनलोड है, ऐसा लिख करके आपको सर्च करना है और सबसे ऊपर ही आ जाएगा ऑटोडेस्क लाइसेंसिंग सर्विस डाउनलोड, इसे खोलना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा, इसे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। ये छोटा सा फाइल है, अठहत्तर एम बी का है, तो ये डाउनलोड हो जाएगा थोड़ी देर में। ओके, तो फाइल डाउनलोड हो गया है, तो आप अपने डाउनलोड फोल्डर में आ जाओ। यहाँ से डाउनलोड फोल्डर में आपको आना है और ये जो है ये जिप फाइल होगा, तो या तो आप विंडोज़ इलेवन यूज़ करते हो तो डायरेक्टली ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, या फिर विन आर आर सॉफ्टवेयर के ज़रिए आप इसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको करके एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट पे करना है, तो ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। और उसके बाद से आपको क्या करना है कि डबल क्लिक करके इसको इंस्टॉल करना होगा। यहाँ पे यस करो आप और थोड़ी देर में ये इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, तो ये इंस्टॉल हो गया है। जब ये इंस्टॉल हो जाता है तो उसके बाद से आपको कट कर देना है और आपको सिस्टम को रीस्टार्ट करना होगा। यहाँ से पावर ऑप्शन पे जाके रीस्टार्ट पे आपको क्लिक करना है, तो ये सिस्टम आपका रीस्टार्ट होने लगेगा। ओके, सिस्टम रीस्टार्ट करने के बाद जब आप अपना Revit खोलोगे तो फिर ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी और आप Revit आराम से यूज कर सकते हो।